चोपडा है जो किस न्यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपडा आपका हर देख स्वागत करता हूँ, मेरे प्यारे बच्चो, आर्मी नेवी एर फोर्स में काफी सारे स्टुडेंट्स का AJ डोक्टर सर्विस करना सफना होता है, यानि कि काफी सारे स्टुडेंट्स चाते हैं कि उनका आर्मी नेवी एर फोर्स में स्लेक्शन हो जाए ताकि वो देश की सेवा करने वाले जवानों की सेवा कर सकें, तो इसमें साथ साथ देश की सेवा करने का मोका तो मिलता ही है, साथ में इसमें अच्छी सेलरी मिलती है, अच्छी फेसलिटियां मिलती है इसमें, और AFMC जो पूने में हैं वहां से MBBS करके डोक्टर बन सकते हैं दूसरा किसी भी Institute से MBBS करने के बाद में Army का exam होता है Inter sectors करने के बाद Army का exam होता है वो clear करने के बाद आप Army में डोक्टर बन सकते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में आज पूरा process बताऊंगा कि AFMC में आप selection कैसे ले सकते हैं, कितने इसमें CT हैं, क्या इसकी eligibility है, कितने cut-off रह सकती है, previous year में क्या cut-off रही थी, इसमें admission कैसे ले सकते हैं और बहुत सारी मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ, AFMC के regarding, तो सबसे पहले हम AFMC की जानकारी लेने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो MCC, All India Quota, State, IU, Swetnery, इन सब के बारे में हमारी book available है, और इसमे All India Quota, AIMS, Zipmar, AFMC, DUIP, Internal, Central University, ESIC, Dimmed, Central Pool Quota, इन सब के बारे में information दी गई है, इन में 24 लिस्ट दी गई है, 2024 के लिए आपको कैसे 24 फिल करनी है, round wise, category wise, college wise कटोप दी गई है, जिससे आप idea लगा सकते हैं कि आपकी rank पे पिसले ES में कौन से rank पर कौन सा college मिला था, वो आपको मि बिलने की possibility है, इस बार, round wise counseling process के बारे में समझा रखा है, flow chart से, fees और bond के बारे में, और और भी सारी information दी गई है, इस book में, तो twice list इस प्रकार से दी गई है, और इसमें cut off दी गई है, AIMS, Zipmar के बारे में, Central Pool Quota के बारे में, counseling process के बारे में, SAE State की book में, हर एक state के बारे में, information दी गई है, cut off वगएरा की documents required की हर एक state का counseling process के बारे में, यहां समझाया गया है, SAE IUS veterinary की book में भी यह सारी facility available है, इस वीडियो के description box में, आप more पर click करेंगे, description box में, books का link दिया गया है, वहां से आप download कर सकते हैं, या फिर हमारी website www.shopraeducation.in से भी इनको download कर सकते हैं आप, FMC के बारे में, इसमें आपको admission कैसे लेना है, क्या cut off रहेगी, और क्या admission का process है, तो AFMC ने अपना information प्लेटीन 2024 के लिए जारी कर दिया है, और सारी condition उसमें दे दी है, मैं आपको information प्लेटीन के मुताबिक यहां सब कुछ समझा देता हूं, और अलग से भी information आपको दे देत तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, इसकी जानकारी AFMC की, तो Armored Forces Medical College इसका नाम है, और यह माराश्टर के पुणे में situated है, यह 1948 में इसमें PG course स्टार्ट होए थे, और 4 अगस्त 1962 से इसमें MBBS course run हो रहा है, यह माराश्टर University of Health Sciences नासिक से affiliated है, बाकी कोलेजियों की तरह इसम की internship होती है इसमें, अब हम इसमें आगे देखते हैं कि condition क्या है, इसकी eligibility क्या है, तो सबसे पहले citizen of India होना चीए, इसमें 5 seat है, government sponsored candidates की होती हैं, जो friendly foreign countries हैं, उनके candidates के लिए 5 seat हैं, तो जो foreign national के Indian candidates हैं, उनके लिए भी 5 seat हैं, और जो ministry of home affairs द्वारा nominated candidate होते हैं, वो भी इन seats पर admission ले सकते हैं, 5 seat पर, तो इसमें Indian citizen होना चीए, और इसमें unmarried होना चीए, और course के दोरान स्यादी नहीं कर सकते candidates, इसमें age के लिए condition minimum age 17 years है, maximum age है, वो 24 years है, एक जनवरी 2001 से लेकर के 31 December 2007 के बीच में student का जनम होना चाहिए, तो ये तो general eligibility की condition है, अब academic condition देखते हैं यहां पर यानि कि इसमें academic candidate के लिए ज्यादातर student 12th pass ही होते हैं, और अगर 12th के pass में किसी ने B.A.C. कर रखा है, और भी कर रखा है, तो ये सारी की सारी इसमें condition दे रखी हैं, लेकिन main condition यह है कि इसमें जो qualifying exam है, वो 12th pass है, इसमें 12th pass जरूरी है, 12th year की जो study है, वो जरूरी है, और 11th, 12th में physics, chemistry, biology और biotechnology subject होंगे इसमें, अब इसमें first attempt में ही qualifying exam clear होना चीए, यानि कि आप 12th class एकी बार में pass होने चीए, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार supplementary आ गए या fail होगे और दूसरी बार 12th का exam दिया है, तो वो candidate इसके लिए eligible नहीं है, यानि कि एकी बार में आपने 12th class पास की हो, अब आपके subject होंगे उसमें 12th class में, जो qualifying exam है उसमें, English, Physics, Chemistry, Biology या फिर biology की जगे बायो टेकनोलोजी subject भी हो सकता है, तो इन सब में pass होना चीए, अलग-अलग, अभी 60% aggregate marks इन 3 subjects में होना चीए, Physics, Chemistry, Biology या फिर बायो टेकनोलोजी subject में, अब English में 50% होना चीए, औ और बाकी जो 3 subject, Physics, Chemistry, Biology या बायो टेकनोलोजी उनमें अलग-अलग 50% होना चीए, पहले aggregate था 4 subject में, अभी इन 4 subject में अलग-अलग 50% होना चीए, aggregate यानि total 60% हो, और अलग-अलग 50% होना चीए, हर एक subject में अलग-अलग 50% होना चीए, और 10th में mathematics exam pass किया वा होना चीए, तो य इसकी academic qualification है, student के लिए, ऐसे academic qualification होनी चीए, इसमें, अब इसमें कौन-कौन से candidate eligible नहीं है, जिन candidate ने exam pass कर रहे है, domestic science, domestic arithmetic, lower math, इन से अगर pass कर रखी है, तो वो इसके लिए eligible नहीं है, इसमें, general science, social study, higher secondary या 12th में उनके subject रहे हो, वो इसके लिए eligible नहीं है, जिन candidate ने एक साल का pre-university exam pass कर रखा है, agriculture, veterinary, dental examination, एक साल का पास कर रखा है, वो भी candidate इसके लिए eligible नहीं है, यानि कि 12th में अगर physics, chemistry, biology, or biotechnology से पास है, वो सारी condition है, उसके बार तो एक साल का course किया, वो कोई दिकत नहीं है, लेकिन इन से पास ही नहीं है, वो इस base पर admission लेना चाहते है, एक साल क pre-university exam के base पर, जिसमें agriculture से किया हो, उन्होंने veterinary से किया हो, या dental exam से किया हो, तो वो इसके लिए eligible नहीं है, यहां पर, अब इसमें private candidate और open school के candidate भी eligible नहीं है, AFMC के लिए, और इसमें अगर एक से ज़्यादा attempt में qualifying exam, यानि 12th class pass की है, तो वो भी candidate इसके लिए eligible नहीं है, तो ये तो हो गया qualification, यानि कि academic और general qualification, अब मैं आपको exam का process बता देता हूँ, selection का आपको यहां process बता देता हूँ, कि इसमें कैसे आपको selection लेना है, तो जैसे ही MCC के form start हो जाते हैं, MCC के registration start हो जाते हैं, आपको mcc.nick.in की website पर registration करना है, AFMC के लिए, जैसे हर एक student All India Kota के लिए इसमें एक option आएगा, AFMC का, उस पर आपको tick कर देना है, यानि कि AFMC के लिए अलग से आपको कोई registration नहीं करना है, जैसे ही आप All India Kota या MCC पर registration करोगे, वहाँ पर आपको AFMC का option मिलेगा, उस AFMC के option पर आपको tick करना है, आप AFMC के लिए registration कर चुके होंगे, fees deposit होने के बाद में तो जैसे ही आपने MCC का registration complete कर लिया, उसमें AFMC select कर लिया, उसके बाद में MCC का role AFMC के लिए यहाँ खतम हो जाता है, MCC, AFMC के लिए जितनी candidate register होए हैं, जितनी candidate ने tick किया है, उनकी list AFMC को भेज देता है, उसके बाद में selection करने का काम AFMC का हो जाता है, यानि कि आगे AFMC ही selection उस list के according, MCC की website पर जो qualifying marks रखता है, student जैसे 162 है या 127 है qualifying marks, उस qualifying marks से ज्यादा वाले candidate, यानि जो qualifying के exam में, वो सारे यहां registration कर सकते हैं, AFMC के लिए, इसके बाद में, जैसे ही आपने registration कर दिया, AFMC के पास में list पहुंच गई, MCC के द्वारा registered candidate की, उसके बाद AFMC एक short list तयार करेगा, सभी candidates की एक list तयार करेगा, merit wise, merit wise का मदलब जैसे की मानलो 10,000 candidate है, उसमें उपर की merit वारे 1880 candidate रख लेगा, AFMC 1880 candidate रख लेगा, उसमें 1490 male candidate होंगे, और 390 female candidate होंगी, और बाकी वाले candidates reject हो जाएंगे, यानि कि उनको screening test के लिए नहीं बुलाया जाएगा यहां पर, और जो ये 1880 candidate short listed हुए हैं, उन candidate को screening test के लिए बुलाया जाएगा, उनके cut-off marks डाल दिये जाएंगे AFMC की website फर, यानि कि उन cut-off marks से अबो वाले candidates को ही यहां screening test के लिए बुलाया जाएगा, अभी screening test क्या होता है, तो इसमें, जो screening test होता है, उसमें मैं तीन चीज़े होती हैं, सबसे पहले, जो आपने NEET का exam दिया वो तो है ही है, उसका score काम में आता है, उसके बाद इसमें एक जोड़े जाते हैं, वो सिरफ qualifying के लिए ही है, दो के marks यहां जोड़े जाते हैं, एक तो NEET का score और एक टोले test का score, उसके बाद में 50 marks का interview होता है, उस 50 marks के interview के भी marks इसमें जोड़े जाते हैं, तो इस परकार से यह तीन परकार के test के marks यहां जोड़े जाते हैं, उसके according फिर एक merit list तयार की जाती है यहां पर, अब मैं आपको screening test में जो तीन test होते हैं, उसके बारे में बता देता हूँ, तो सबसे पहले होता है, toler test, toler test जो होता है, वो होता है test of English Language and Reasoning, recently next reading, reasoning का test होता है, तो इसमें जो toler test होता है, वो 80 marks का test होता है, 80 marks का test होता है, toler test, तो 80 marks का test ह कोने के बाद फिर आपका psychological assessment test लिया जाएगा उसके बाद interview होगा और उसके बाद medical होगा और उसके बाद में final merit डाली जाएगी उस merit में अगर आप selection range में हैं तो आपको बुला लिया जाएगा और वो merit के बाद में एक waiting list भी डाली जाती है तो waiting list में वो candidate होते हैं अगर वो list में डाली जाते हैं उसमें कोई candidate absent होते हैं तो फिर waiting list वाले candidate ले लिये जाते हैं तो यह है इसका selection procedure screening test का अब जो screening test में टोले test होता है वो cbt mode में होता है computer based test होता है यह 40 इसमें mcq आते हैं हर एक mcq 2 marks का होता है इसमें यानि कि यह total 80 marks का exam हो गया और यह fmc पोने में लिया जाता है यह exam और इसमें negative marking भी है अगर आप a question incorrect करते हैं तो आपका एक marks कट जाएगा यानि कि एक marks सही करते हैं एक qution सही करते ही तो दो marks मिलेंगे अगर एक qution गलत करते हैं तो एक marks कर जाएगा यानि कि 0.5 इसमें negative marking है यहाँ पर यह जो 40 qution है आपको 30 minute का time दिया जाएगा solve करने के लिए तो यह इस परकार से जो marks आप तोले test में obtain करते हैं वो need के score में add कर दिये जाएंगे तो आपकी return exam के final marks हो जाएंगे और उसके बाद में इसमें interview के marks दोड़ करके merit निकाल दी जाएगी अब जो इसमें एक psychological assessment test होता है वो सरफ pass करने के लिए होता है उसके marks यहाँ कहीं add नहीं होते हैं अब जो 50 number का interview होता है वो interview general awareness और knowledge इनका होता है आपका क्या interest है आपकी hobbies क्या है आपकी personality कैसी है यह एक judge के panel द्वारा interview लिया जाता है और उसमें weightage दिया जाता है यानि कि priority दी जाती है जो candidate NCC से हैं sports से हैं उनको भी priority दी जाती है और जिनके वार्स हैं जैसे officer से JCOs हैं OR से जो ex-servicemen हैं या serving कर रहे हैं उनके wards को भी यहाँ पर weightage दिया जाता है जो service के दोरान war में expire होगे या board out होगे उनको भी यहाँ weightage दिया जाता है उसके बाद में final merit तयार की जाती है जो final merit तयार होती है वो need score, interview और tollet test के according होती है और फिर जो PAT test मैंने आपको बताया जो psychological assessment test होता है वो सिरफ pass करने के लिए होता है अगर उसमें कोई pass नहीं होता है उसके बाद आगे medical exam होती है इसमें medical exam तीन या चार दिन का प्रोसेस होता है तीन या चार दिन तक medical exam चलती है जिनमें आपके सारे test stage होते हैं total test होते हैं उसमें और उसमें x-ray वगरा ये सारे के सारे medical में होते हैं यानि कि medical काफी इसमें इस्ट्रक्टरी होता है यहां पर, तो यह selection procedure है यहां पर, अगर कोई student training यानि MBBS course के दोरान casualty हो जाती है किसी, casualty का मतलब अगर कोई disable हो जाता है, तो अगर वो आगे continue नहीं करना चाता है, तो उसको जो training का खर्चा होता है, वो उससे लिया जाता है, वो 28,166 रुपए पर वी का होता है इसमें, अब इसमें SCST के candidate के लिए भी 10 seat हैं इसमें, इसमें total 145 seat हैं इसमें, जिसमें 115 seat से वो male candidate के लिए हैं, और 30 seat से वो female candidate के लिए हैं, मैंने बताया 5 seat sponsored candidate के लिए हैं, जो government of India दवारा nominate किये जते हैं इसमें, अब इसमें facility यां दोरान भी हैं और MBBS के बाद जब आप service करते हैं कमें, संड ओफिसर के तोर पर तब भी तो facility की कमी नहीं रहती हैं यहां पर, MBBS के दोरान hostel facility है, एक A1 hostel है यहां पर और girls और boys के लिए अलग-अलग hostel हैं, मैस की facility बहुत ही अच्छी है यहां पर, इसके बाद आपको यहां प MBBS के दोरान आपको जो hostel है, वो फिरी है, मैस है, वो फिरी है रासन उसमें, इसके बाद में आपको AC3 टाइर railway वारंट दिया जाएगा, यानि कि आप दो vacation मिलते हैं इसमें, दोनों में आप घर आओगे तो आपको AC3 टाइर का वारंट दिया जाएगा, और अगर जब आप क purchase करने के लिए, stationary allowance 1680 रुपीज मिलता है, uniform allowance 6000 रुपीज मिलता है, hair cutting का भी allowance मिलता है 210 रुपीज, washing allowance मिलता है 840 रुपीज, यहाँ एक insurance की scheme भी है, एक candidate के 7200 रुपे deposit होते हैं, अगर कोई casualty हो जाती है, तो उसमें 15,00,000 रुपे death के condition में मिलते हैं, और इसमें 3,00,000 इसमें group insurance scheme भी है, discipline इसमें A1 का होता है, यानि कि जो RC student है वो AFMC के like नहीं है, अगर RC student AFMC में पहुँच जाता है, तो उसको भी यह AFMC एक solid soldier बना के छोड़ देता है, यानि कि solid soldier बना के रख देता है, कहने का मतलब, आपको सुवेश समय से उठना पड़ेगा, अपनी देनिक दिन चरिया करने के बाद आपको PT वगरा में जाना है, प्रेड वगरा भी होती है, उसमें Monday वगरा को, और इसके बाद में breakfast के लिए एक standard होता है, उसमें dress आपको match के लिए एक standard से पहननी है, इसमें बीच-बीच में और भी काफी सारे programs होते हैं, और काफी सा साल में दो बार मिलती है, दो तीन वीक का, summer vacation में मई जोन में आपको leave मिलेगी, घर जाएंगे, winter में दो त्री वीक की, दिसंबर जनवरी में इसमें leave मिलती है, तो आप घर जा सकते हैं, बाकी facility, hospital की ये आपको मिलती है, और इसमें आपके recreation के लिए भी facility है, और इसमें sports के लिए, gymnastic के लिए, tennis, hockey, football, volleyball, basketball, handball, table tennis, ये सारे के सारे games यहाँ available हैं, हर एक student को इन में परजिन थोना जरूरी होता है, तो ये activities करने होती हैं यहाँ पर, अब इसमें जैसे ही आपका MBBS complete हो जाता है, उसके बाद आपको AFMC के बाद में कमें संड service join करना होता है, यानि कि इसम आर्मी, नेवी, एरफोर्स में आपको किसमी डोक्टर बनना हैं, वो इसमें हैं, इसमें दो प्रकार की service है, SSC है इसमें और एक PC है, यानि कि short service commission, 50% seat इसमें 50% candidate को लिया जाता है, 50% seat पर merit के according और student की 24 के according, और फिर दूसरा है, वो PC है, permanent commission है, तो इन दोनों पर student को marks के according, appoint किया जाता है, cadet के तोर पर 56,100 रुपए salary मिलती है यहाँ पर month, lieutenant 61,300, captain 69,400, major 1,21,200, lieutenant colonel 1,30,600, colonel 1,39,600, brigadier 1,44,200 और आगे major general वगरा promotion होते रहते हैं time to time, अब इसमें एक condition यह है, कि इसमें आपको 60 days की leave मिलेगी, जैसे ही आप service कर रहे हैं, army, navy, air force में 60 days की आपको EL earned leave बोलते हैं उसको, और 30 days का casual leave यानि की CL मिलता है यहाँ पर, बाकी सारी facility यहाँ पर, free medical services, आपके लिए, आपकी family के लिए, CSD canteen अविलेबल है, यहाँ group policy, group insurance भी 75 लाग का अविलेबल है, घर आते जाते आपको railway warrant मिलेगा, और आपने duty join कर ली, मैंने दो तरीके बताई आपको, एक तरीका आप AFMC से MBBS करके duty join कर सकते हैं, दूसरा MBBS किसी भी college से करने के बाद में army से vacancy निकलती, उसमें join करके भी army में डोक्टर बन सकते हैं आप, जैसे army में आप डोक्टर बन गए, उसके बाद में आपको 4 साल service कर 108 PG की seat हैं, जिसमें 40 super specialty course के लिए हैं, हर साल के लिए, इसमें अगर इनमें AFMC में भी student का selection नहीं होता है, तो वो other medical college में भी PG कर सकता है, चार साल के बाद में, और वो abroad से भी कर सकता है, वो इसके इच्छा है बाद में, लेकिन जो permanent commission है, उनको full leave भी दी जाती है, यहाँ पर, study leave भी मिलती है यहाँ पर, अब इसमें medical exam होता है, जो मैंने आपको बताया, यह सारा होने के बाद में, last में medical exam होता है, 3-4 दिन तक होता है यह exam, और इसमें सब कुछ देखा जाता है, इनमें आपको fit होना चीए, male candidate के लिए 157 height होनी चीए, female candidate के लिए 152 होनी चीए, weight होना चीए, तो यह सारी की सारी visual standards कितना है, color vision, सारा का सारा, यह आपका medical किया जाता है, और medical में आप fit होगे, merit में आ गए, तो आपको फिर call letter दे दिया जाता है, आप join करें, जो student join नहीं करते हैं, उनकी जगे फिर waiting list वाले candidate आ जाते हैं, आप पर प्रिवेस यह रिकी मैं आपक boys की 618 cut-off रही थी, और girls की 637 cut-off रही थी, यह cut-off किसके लिए रही थी, यह cut-off screening test के लिए रहती है, यानि कि MCC पर आपने apply कर दिया, उसके बाद आपकी जो list है, वो पहुंच गी, AFMC के पास, AFMC 1880 student उसमें sort-out करेगा, और वो 1880 candidate, जिस marks पर आता है, last candidate, वो उसकी cut-off होगी तो 2021 में boys के लिए 609 थी, girls के लिए 627 थी, 2022 में boys के लिए 616 थी, girls के लिए 641 थी, 2023 में boys के लिए 622 थी, और girls के लिए 648 थी, हमने तो 2023 में cut-off predict की थी, वो वीडियो हमारा AFMC का अभी भी पढ़ा हुआ है, आप देख सकते हैं, boys के लिए हमने 625 cut-off पहले ही predict कर दी थी, और girls के लिए 645 cut-off predict की थी, वो तकरिबन सैम गई है, यानि कि हमने boys के लिए 625 की थी, वो 622 गई है, girls के लिए हमने की थी 645, वो 68 गई है, तो यानि कि जो मैंने cut-off predict की थी FMC के लिए, वो बिल्कुल accurate गई है, दो तीम marks का कोई अंतर नहीं रहता है यहां पर, अब 2024 के लिए क् expected cut-off रह सकती है, 1880 candidate के लिए, तो ये 665 सबसे high cut-off रहेगी, 2024 में इस बार boys candidate के लिए और girls candidate के लिए record तूट जाएगा 690 का, तो इस बार ये high cut-off रहेगी, आपर, अब मैं आपको last miss summarize करवा देता हूँ, कि ये admission आपने कैसे लेना है, तो सबसे पहले mcc.nick.nick.nick इनकी website प ही AFMC पर आपको tick करना है, AFMC का जो check box है, उस पर आपको tick करना है, check box कैसा है, इस परकार का आपके पास में apply for का option आएगा, यहां armored forces medical college यहां आपने tick करना है, इससे previous step में आप से ये पुछा जाएगा कि क्या AFMC के लिए आप apply करना चाते हैं, उसमें आप yes करोगे, तो यहां automatic टिक टिक लगा हुआ आजाएगा, तो AFMC के लिए आप eligible हो जाएगे, अब जो cutoff list है, AFMC द्वारा तयार की जाएगी, 1880 candidate की, वो cutoff मैंने आपको बता दी है, expected, अब उसके बाद में AFMC द्वारा वो list भी डाली जाएगी, और date और time डाला जाएगा, यानि कि यह 3-4 दिन में screening test होता है, तो 3-4 दिन में अलग-अलग student का marks wise इसमें schedule डालते हैं, AFMC, और इसके बाद में वो जो schedule होता है, वो screening test का होता है, और यह first round result जब publish हो जाता है, MCC की यह publish होने वाडा उसके nearby यह list डाली जाती है, यह student को पुने बुलाया जाता है इसमें, तो अगर आप AFMC के लिए apply कर रहे हैं, तिक करने के बाद में आपने afmc.nick.in की website पर admission section में properly visit करते रहना है, और देखते रहना है कि time or slot तो नहीं आया है, time or schedule नहीं आया है, आप उसमें selected candidate की जो screening test में select होते हैं, उनकी list डाल दी जाती है, और waiting list भी AFMC की website पर डाल दी जाती है, तो इस प्रकार से देखने की भी जौरत नहीं पड़ेगी AFMC के लिए, अगर आप AFMC के लिए interested हैं, तो अभी से आप तयारी कर दीजे, शुरू कर दीजे, टोले test की, psychological assessment test की, और interview की आप अभी से तयारी कर दीजे, शुरू, आपका अवस्से selection होगा, तो मिलेंगे नई update के साथ नए वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लेता हूँ विदा, जैहिंद!